हे गाइज वेल्कम बैक टो माई चैनल टूमपस की चिजिन एन व्लोग तो देखिए बाजार से मोटा मोटा लाल लाल मेच लाई हूँ तो इसको धो के सुखा के उपर से छत में दालेंगे देखिए कितना बड़ा बड़ा है इसका चिलका उतार के इसका सुखा लेंगे अच एक-एक करके इसका चिलका उतर दिया तो देखिए ऐसा साफ करने ना है उसके बाद पाने में धो के चट पे सुखा के रखना है और नेक्स टेप देखिए कलोंजी, मेथी दाना, सर्सो, सौंप, धनिया, जीरा और अजवाइन और देखिए थोरा सा सुखा मेर्च थोरा सा सुखा मेर्च पहले भून लेना है उसके बाद पूरा मसाला देना है धिमी आज में इसको अच्छे से रोष्ट करना है ज्यादा नहीं करना है क्योंकि उसका खुझवू जो है ना ओभर हो जायेगा तो ऐसा कर के रख देना है थंडा होने के बाद ग्राइंडेर में डालेंगे तो देखिए मैंने में देखिया कितना सुन्दर शूग गया है और में इसको ऐसे कट कर लेंगे देखिए गाइस तो गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और कॉमेंट करना कॉमेंट में बताना कि आप लोग भी ऐसे बनाते हैं कि नहीं तो देखिए मैंने पूरा मसाला डाल दिया है अभी इसको पीस लेंगे अच्छे से देखिए ऐसे दरदरा कड़के पीसना है ज्यादा बारिक नहीं करना है क्योंके मसाला दरदरा रहेगा तभी खाने में मज़ा आएगा तो चलो कड़ाई में ओयल डाल देंगे इसको अच्छे से गरम कर लेंगे ओयल को डाल के तो अभी इसमें मैं डालूंगी मसाले में काला नमा काला नमा खाने में अच्छा लगता है और स्वादिस्ट भी है और खुजबू भी बहुत बढ़ी हाता है गाईस तो ऐसे मिला लेंगे तो देखिए अभी दो निम्बू काट कर लेंगे निम्बू का रस देना है खटाई के लिए तो ऐसे काट के आप निम्बू का रस दे सकते हैं या सिर्का भी डाल सकते हैं तो मैं इसमें निम्बू का रस डाल रहे हूँ तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है खुजबू भी बढ़ी हाता है तो इसमें द्यालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर क्योंकि इसका कलर बहुत अच्छा आएगा तो एक चमच हल्दी पाउडर डाल दिया इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो गाइस देखिए मेरा मिक्स हो गया ऐसे करके मुझे लगता है थोड़ा सा मिर्च और डालना प kulle तो एक चमच और डाल दिया और यह घुलता हुआ तेल डाल दिया है मसाले में देखिए कैसे उबल रहा है गाइस ऐसे मिक्स कर लेना है तो ये वाला चार आप घड में बना के रखिए बहुत दिनों तक रहता है हम लोगों के घड में तो ज़्यादा रही ही रहता क्यूंकि हम लोग खा लेते हैं रोटी के साथ पराटी के साथ या राइस के साथ दाल चावल जब बनता है तो आप लोग स्टोर करके रख सकते हैं बहुत दिन तर तो देखिए मसाला कितना अच्छे से त्यार हो गया तो चलिए इसमें भर लेते हैं ऐसे इसको अंदर में ऐसे डाल देंगे अच्छे से मेच के भरवा बिंगन के तरह एक एक करके पूरा मेच में मैं ऐसे भर लूँगी तो देखिए फाइनली पूरा मैंने भर लिया है बहुत ही अच्छा लगता है गाइस तो कैसा लगा वीडियो आये हो आप लोगों को अच्छा लगे अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बहुत बहुत सपोट करना और कॉमेंट में जरूर बताना के आप लोगों को कैसा लगा वीडियो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और धेर सारा मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए प्लीज फॉलो किजिए तो देखिए पूरा मैंने भर लिया है तो मेरा अचार तैयार है अभी इसको चत में दो दिन सुखाएंगे तो चलो बाई बाई